आगे आज हम सब लोगोंने मिलके, ये तैय किया है, आप सब की सेहत के लिए हम सब के हमारी दिल्ली के लिए देश के लिए ये तैय किया गया है कि कल सुबह 6 बजे से दिल्ली के अंदर लॉकडाऊन किया जाए और ये 31 मार्च की रात को 12 बजे तक lockdown जारी रहेगा इस lockdown के तहट क्या-क्या होगा और क्या-क्या चीजे सस्पेंड होगे और क्या-क्या चीजे लागू रहेंगे मैं आपको बता देता हूँ इस lockdown के तहट कोई भी public transport service allow नहीं की जाएगी इसमें private busें, taxi, auto rickshaw, rickshaw, e-rickshaw ये allow नहीं की जाएगी ये बंदोंगी DTC की busें 25% चलेंगी और वो इसलिए ताकि जो essential services provide करने वाले लोग हैं दिल्ली के अंदर वो अपने अपने गंतव्य स्थान पे जा सकें दिल्ली के सारे shops, bazaar, commercial establishment, factory, workshop, office, go down, weekly bazaar ये सब बंद रहेंगे दिल्ली से सटे हुए सारे states के साथ जो दिल्ली के borders हैं ये borders seal कर दिये जाएंगे except जो essential items आने हैं माल लेजे पडोसी राज्य से दूद आ रहा है, सबजियां आ रही हैं, खाने पीने का समान आ रहा है जो essential items हैं के वो allow किये जाएंगे बाकी borders seal कर दिये जा रहे हैं interstate buses, trains और metro services ये भी suspend की जा रही हैं सभी domestic और international flights दिल्ली में जो आ रही हैं वो सारी suspend की जा रही हैं construction activity सारी दिल्ली के अंदर बंद की जा रही हैं जितने religious places हैं किसी भी धरम के हूं वो सारे बंद की जा रहे हैं और सभी लोगों से ये निवेदन हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा अपने घर में रहें